दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे, अगर आपके पास ओप्पो का फ़ोन है, ओप्पो के फ़ोन में आप ओप्पो का secure keyboard कैसे आप बंद कर सकते हैं। यानी कि आप अपने कीबोर्ड को जब आप ओपन करते हैं या आप अपना कहीं पर भी पासवर्ड डालने जाते हैं तो आपके सामने ओप्पो का secure keyboard ओपन होकर आ जाता है। अगर आप अपने फ़ोन के अंदर स्क्रीन रिकॉर्डिंग करते हैं तो वहाँ पर आपका जब ये कीबोर्ड आ जाता है तो अब वहाँ पर आपके फ़ोन का स्क्रीन रिकॉर्ड नहीं होता है और आपके सामने ब्लैक स्क्रीन आ जाता है। तो आज इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे कि अपने ओप्पो के फ़ोन में यहाँ पर oppo secure keyboard को हम कैसे बंद करते हैं। कहीं पर भी अगर आपको पासवर्ड डालना है तो आपके सामने सिर्फ यही आपका कीबोर्ड शो होगा जो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है, वो वाला कीबोर्ड। तो आप इसे कैसे बंद करेंगे, इसके लिए आपको क्या करना है, अपने फ़ोन के आपको होम स्क्रीन पर आ जाना है। जब अपने फ़ोन के होम स्क्रीन पर आ जाएंगे, यहाँ पर आपको अपने फ़ोन का सेटिंग ओपन करना होगा। जब आप यहाँ पर अपने फ़ोन का सेटिंग ओपन करते हैं, ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको सर्च बार पर क्लिक करना होगा और यहाँ से आप सर्च करेंगे कीबोर्ड, तो आपके सामने एक यहाँ पर आ जाएगा कीबोर्ड इनपुट मेथड। आप इस पर क्लिक कर देंगे। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिल जाता है, देखने को मिलेगा यूज secure keyboard when, तो आपको इसे यहाँ पर बंद कर देना है। जब आप इसे बंद कर देंगे उसके बाद आप अपना कहीं पर भी अगर आप पासवर्ड डालने जाते हैं तो आपके सामने आपका ये वाला कीबोर्ड ओपन होगा, ना कि आपके सामने secure keyboard ओपन होगा oppo phone का। तो चलो चलते हैं हम अपने वहाँ पर जहाँ पर हमें पासवर्ड डालना है। अब यहाँ पर हम अपने इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि हमारे सामने सिक्योर का पासवर्ड यहाँ पर नहीं आया हुआ है। अब हम यहाँ पर अपने इस वाले कीबोर्ड से अपना ये पासवर्ड डाल पाएंगे और अगर हम स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर रहे हैं तो हमारा ब्लैक स्क्रीन नहीं होगा। तो कुछ इस तरीके से आप अपने ओप्पो के फ़ोन में secure keyboard को आप बंद कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो के लिए इतना ही और वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।